ये कहानी है एक बीटेक धारी इंजीनियर की, जिसकी कहानी को सुनकर के आप दंग रह जाओगे। बीटेक कंप्लीट करने के बाद घर आए इंजीनियर साहब हो गए हैं बेरोजगार। अब इंजीनियर साहब ने सोचा, क्यों ना इस देश की आर्थिक व्यवस्था को सुधारा जाए। बहुत बड़ा प्लान किया उन्होंने। इसके लिए पेपर वर्क शुरू किया। पेपर पे लिखना शुरू किया कि रोड अच्छी बनाऊंगा, ओवर ब्रिज अच्छे बनाऊंगा, अच्छे अच्छे कॉन्ट्रैक्ट लूंगा। लेकिन उसके लिए जो डाउन पेमेंट होता है, डीडी भरनी होती है, उसकी जब राशि जानी तो इंजीनियर साहब का पिछवाड़ा फट के हाथ में आ गया। बोला, इतना पेमेंट कहाँ से है? इसलिए उन्होंने सोचा, चलो इस धंधे को छोड़ते हैं, कोई नया करते हैं। क्योंकि साहब ने रईस मूवी देखी थी तुरंत घाव शाहरुख वाली, जिसमें कहा गया है कि धंधे से बड़ा कोई धर्म नहीं होता है और धंधा कोई छोटा मोटा नहीं होता है। तो साहब को लगा क्यों ना हम गांव से ही ठेकेदारी की लाइन शुरू करते हैं और धंधा छोटा ही शुरू करते हैं। अभी सीजन चल रही है लावणी की, तो क्यों ना हम लावणी का ठेका ले लें। तो इंजीनियर साहब ने लावणी का ठेका लिया किसान से। अब उसको क्या पता कि कितने बीघे में कितनी लेबर काम करती है, क्योंकि उसका बाप करता था किसानी और उसका बाप काम करता था खेतों में, लेबर का जो भी। साहब को तो सिर्फ पैसे मिलते घर से। साहब बड़े शहर में इंजीनियरिंग के नाम पर सुट्टेबाजी करते थे, रूम लेकर के लौंडियाबाजी करते थे। साहब को तो चार पाँच साल मजे मारने थे, मार लिए, अब घर आ गए साहब। साहब ने ठेका लिया लावणी का। शुरू के ठेके को ही पार करने का सोचा, क्यों ना इसमें मुनाफा कमाया जाए। पाँच हजार में चार बीघा जमीन की लावणी करनी। सोलह लेबर लगा दी गई पहले ही दिन में। सोचा लेबर अच्छा काम करेगी, इसके लिए लेबर को प्रलोभन दिया गया जलेबी और कचौरी का। पर इसे क्या पता कि गांव के लोग तो ठोकू पीर होते हैं, बस खाने पे ध्यान रखते हैं, काम अपने हिसाब से ही करेंगे, कहीं हाथ तेज नहीं चलने वाला। अब लेबर खा चुकी है बढ़िया सा माल मसाला और चाय पी रही है, बैठी बैठी बातें कर रही है, धीरे धीरे हाथ घुमा रही है। इंजीनियर साहब ऊपर ही मटक रहे हैं और गुस्से में ताड़ रहे हैं लेबर को, लेकिन लेबर अपने हिसाब से चलने वाली है साहब। होता ऐसा है कि इंजीनियर साहब घाटा खा लेते हैं पहले ही ठेके में तीन चार हजार रुपये का। इंजीनियर साहब ने सोचा अब मरवा दिया, शुरू शुरू में ही जब श्री गणेश ही हमारे घाटे से हुई तब ऐसे कैसे पार पड़ेगी। तो उन्होंने अपना फील्ड चेंज किया, सोचा अब की बार व्यापारी का धंधा करते हैं। और ये कहानी एक बार और बता दूं, पिछले साल की इस साल आपको बताई जा रही है। तो साहब ने सोचा कि सरसों खरीद ली जाए, अभी भाव बढ़िया है। तो 6300 पर क्विंटल के हिसाब से साहब ने सौ दो सौ क्विंटल सरसों खरीद ली। सोचा छः सात हजार भाव आएंगे, बड़ा व्यापारी बन जाऊंगा, पर क्विंटल से बड़ा मुनाफा मिलेगा। होल भर लिया ला करके सरसों से। आज इंजीनियर साहब उन भरी हुई बोरियों को केवल बैठे बैठे निहारते हैं और आंख लगा रहे हैं, क्योंकि भाव चार हजार तीन सौ के आसपास आ चुका है। घाटे में झूल रहे हैं इंजीनियर साहब। दो की मिति शटर घूम रहा है।
क्योंकि पैसे तो थे नहीं, लोगों से उधार लिए गए। अब दो की मिति घूम रही है, इंजीनियर साहब की फटके हाथ में आ चुकी है। अब ये घाटा पूर्ति की कैसे जाए? इंजीनियर साहब और टेंशन में रहने लगे, पीना भी अलग से और शुरू हुआ इनका। तो दोस्तों, इस कहानी के माध्यम से आप लोगों को एक ही संदेश मिलता है और एक ही शिक्षा मिलती है, और वो शिक्षा है, जिंदगी में किस्मत लोड़े लगाने शुरू कर देती है ना, तो तुम ढूंगा तणा जोर लगा लो, कुछ भी नहीं उखाड़ पाओगे। आपके लोड़े लगेंगे जिंदगी भर, चाहे कितनी ही मेहनत करो। इसलिए हमेशा मेहनत के साथ साथ किस्मत का साथ भी जरूरी है। उम्मीद करता हूँ इंजीनियर साहब की कहानी पसंद आई होगी, नहीं आई तो कोई बात नहीं।